उत्तर प्रदेश के लाखों अभ्यर्थियों को इंतजार है प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती, माध्यमिक भर्तियों की बात करें, TGT-PGT भर्तियों की बात करें, क्या आने का। यहाँ पर हम चर्चा करेंगे आज के प्रमुख खबर को लेकर के और एक न्यूज़पेपर में प्रकाशित जो खबर है उसी के बारे में यहाँ पर हम विस्तार से बात करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, सारी चीज़ें आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। अगर हम यहाँ पर बात करें पदों की संख्या, TGT-PGT के पदों में कितने कुछ आपके रिक्त हैं, हेडमास्टर को लेकर के भी यहाँ पर चर्चा की गई है। साथ में जब हम प्राइमरी के पदों की बात करते हैं, आपको हम जानकारी देना चाहेंगे कि लगभग अस्सी हज़ार पदों को विधान सभा में जो है वो स्वीकार किया गया। आप मान के चलिए सवा लाख पद कहीं ना कहीं जब हम प्राइमरी की बात करते हैं उसमें आपको रिक्त देखने को मिलेंगे, जो कि अभी जब हम नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात करें, सरकार ने जिस तरीके से दावा किया, जो आयोग है वो आया, और ऐसे में अब जब सरकार की बात करें तो वो ये ज़रूर कह रहा है कि भर्ती देखने को मिलेगी, लेकिन समय जो है वो फ़िलहाल के लिए बताया नहीं जा रहा है। कब तक नोटिफिकेशन दिया जाएगा, कब कुछ इसका जो क्रियाकलाप है, जो इसकी कार्यविधि है, जो गतिविधि है, वो अपने एक जब हम एक्शन मोड की बात करते हैं उसमें देखने को मिलेगी। यहाँ पर देखिएगा, जब हम आज की खबर को लेकर के बात करें, शिक्षकों की कमी से पढ़ाई आ, कमी से पढ़ाई पर संकट, छात्र संख्या भी कम हुई। और यहाँ पर प्रदेश भर के चार हज़ार पाँच सौ बारह सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में पच्चीस हज़ार से अधिक शिक्षकों के पद रिक्त हैं। इसमें विषय विशेषज्ञों की बात करें, सबसे अधिक कमी है स्कूलों में। आप यहाँ पर देखेंगे अलग अलग जब हम ब्यौरा को लेकर के बात करते हैं, टीजीटी के पद की बात करें, प्रदेश में सहायक शिक्षकों के सत्तर हज़ार आठ सौ तीन पद में से बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, लगभग इक्कीस हज़ार पद जो है वो खाली हैं। आप देखेंगे प्रवक्ता के बाईस हज़ार दो सौ बीस में से चार हज़ार सात सौ तीन, और ये पूरा ब्यौरा डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है। तो पढ़ाई भी बाधित हो रही है, स्कूल ड्रॉप आउट भी है, बच्चे स्कूल छोड़ भी रहे हैं, संख्या कम भी हो रही है, लेकिन सरकार को बिल्कुल से इस बारे में अगर हम इल्म की बात करें कि क्या कुछ स्कूलों में चल रहा है जो कहीं ना कहीं अभी इनको सही तरीके से देखना चाहिए, शिक्षा व्यवस्था में सुधार करना चाहिए। बस आयोग आया है, उसके बाद की अगर बात करें तो कुछ भी सही तरीके से भी सरकार के द्वारा जो है वो देखने को नहीं मिल रहा है, शिक्षा विभाग को लेकर के अगर हम बात करें। बाकी यहाँ पर उम्मीद रहेगी कि जो भी यहाँ पर ऐसे में डिटेल दिया गया है इन पर संभवतः जल्दी ही भर्तियाँ देखने को मिले। बीटीसी, डीएलएड, बीएड जो भी किए हुए हैं उनको एक मौका मिले कहीं ना कहीं जब हम शिक्षक बनने की बात करते हैं वहाँ से। बहुत बहुत शुक्रिया सभी का। एक और वीडियो के साथ में जल्द ही मिलेंगे।